हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस video में हम manhole बनाने के लिए क्या-क्या क्वांटिटी चाहिए, हाँ दोस्तों इस video के अंदर हम वही क्वांटिटी को एस्टिमेट करने वाले हैं। दोस्तों हमारा जो manhole बनाने के लिए नॉर्मली क्या लगता है, ब्रिक लगता है, cement, sand, इस तरह से क्या लगता है, मटेरियल लगता है और साथ साथ manhole का कवर लगता है। तो दोस्तों इन क्वांटिटी को हम क्या करेंगे आज के इस video में calculation करने वाले हैं, ठीक है। इसको एस्टिमेट करके कितना नंबर ऑफ ब्रिक आएगा, उसमें कितना नंबर ऑफ बैग cement आएगा, कितना क्यूबिक मीटर sand आएगा, वो सारे चीज़ को हम क्या करने वाले इस video में calculation करने वाले हैं। और दोस्तों इस video के अंदर आपका जितना manhole का डाउट है, आप इसका इस video देखकर आप जितना सारा calculation पोर्शन है आप manhole का डिजाइन कर सकते हैं, calculation कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। और manhole क्या है, manhole बनाने का उद्देश्य क्या है, manhole का पर्पस क्या है, इन ये video मैंने क्या किया, ऑलरेडी video मेरे यूट्यूब चैनल technicalstudyte पे अपलोड है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं video, ठीक है दोस्तों। वो video का लिंक आई बटन में है, आप वहां पे क्लिक करके देख सकते हो। और साथ ही साथ मेरे साइट पे जो काम हुआ है, manhole जो बनाया है, सर्कुलर manhole जो बनाया है, उसका भी video मैंने प्रैक्टिकली जो काम हो रहा है, किस तरह से brick masonary वर्क हो रहा है, किस तरह से उसमें ह्यूम पाइप कनेक्ट कर रहे हैं मैन, manhole में, वो video का, वो video भी हम अपलोड कर चुके हैं। आप वो आई बटन में क्लिक कर आप देख सकते हो और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, आप वहां पे क्लिक करके देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज का इस पार्टिकुलर video में हम calculation of material for manhole, हमारा जो manhole होता है उसमें उसका मटेरियल को हम कैसे calculation कर सकते हैं, तो चलिए स्टेप वाइज हम जानने की कोशिश करेंगे। अपने पास पेन और, और कैलकुलेटर रख लीजिएगा ताकि आपको calculation करने में आपको सजीला हो, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम इसका हिसाब करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो calculate the material for manhole, हमारा जो manhole होता है उसके लिए मटेरियल क्या-क्या लगना चाहिए, क्या-क्या मटेरियल मिलके ये manhole बनता है, ठीक है दोस्तों। तो पहले चलिए हम manhole का एक फिगर, रफ टॉप फिगर बना लेते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए गाइज आपको पता है जो manhole होता है नॉर्मली क्या होता है, ट्रेपेजनल सेक्शन में होता है, इस तरह से सेक्शन होता है। देखिए ऊपर, ऊपर का पोर्शन क्या होता है, सर्कुलर होता है, ठीक है गाइज। और इस तरह से, इस तरह से एक सेक्शन, एक सेक्शन गया होता है, ठीक है गाइज। और देखिए आप समझने की कोशिश करिएगा, manhole हमारा इसी तरह से होता है। मैं फिगर में थोड़ा अच्छा से आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ। ये थ्रू आउट सेक्शन, ये जो हमारा यहाँ पे क्या होता है, brick masonary वर्क होता है, ठीक है दोस्तों। ये सेम थिकनेसेस का होता है, इस साइड भी सेम थिकनेसेस होता है, इस साइड भी सेम थिकनेसेस होता है, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों हमारा जो जनरली, जनरली जो manhole होता है उसका जब जो आप सेक्शन व्यू देखोगे, जिसे आप साइड व्यू बोल सकते हो या फ्रंट व्यू बोल, फ्रंट व्यू बोलोगे, आप इसका फ्रंट व्यू इस तरह से दिखेगा, ठीक है दोस्तों। ऊपर से क्या होगा, एक सर्कुलर होल की तरह होगा और नीचे जाकर इसका क्या होता है, इसका जो डायमीटर है थोड़ा बढ़ते बढ़ते जाता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। देखिए और जो हमारा manhole होता है उसके बेस में क्या होता है, देखिए ये तो ये देखिए गाइज, ये आपको सेक्शन, आपको हम जो सेक्शन दिखा रहे हैं इसके अंदर आपको क्या दिख रहा है, ये क्या है, रेक्टेंगुलर सेक्शन पर ये क्या होता है, नीचे से सर्कुलर होता है। हम जो डिजाइन कर रहे हैं इस video में, पार्टिकुलर video में, वो सर्कुलर manhole के बेस, सर्कुलर manhole मान के हम डिजाइन कर रहे हैं। उस केस में रेक्टेंगुलर manhole भी हो सकता है, पर जनरली जो डिजाइन होता है, जो फील्ड में manhole प्रोवाइड करता है, वो खासकर क्या होता है, सर्कुलर manhole होता है। दोस्तों ये ये जो सेक्शन है क्या है, इस तरह से सर्कुलर सेक्शन है, जिसे ये टॉप का सेक्शन है, इसी तरह से बॉटम का भी सेक्शन है। पर हम आपको समझाने के लिए इसका जो फ्रंट भी है वो क्या है, एक रेक्टेंगुलर के सेक्शन की फॉर्म में आई है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे जो बॉटम होता है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे कंक्रीटिंग वर्क होता है। ठीक है, हम आपको कॉन्सेप्ट समझाते हैं। यहाँ पे कंक्रीट होता है, कंक्रीट होता है, और इसके नीचे से क्या होता है, ब्रिक का लेयर होता है, soling, जिसे हम soling बोल सकते हो। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, ब्रिक होता है, ब्रिक का एक लेयर का क्या होता है, soling होता है। जो आप प्लान में भी वो क्या होता है, मेंशन किया होता है, जो आप लेआउट ले आते हो उसमें भी मेंशन हुआ, हुआ होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या है, ब्रिक, फर्स्ट में क्या है, ब्रिक soling, दूसरा क्या है, PCC, इसे क्या बोलते हैं, plain cement concrete, plain cement concrete PCC। ठीक है दोस्तों, और ये क्या है, brick masonary का वाल है, brick masonary यम वाल। ठीक है, दोनों साइड से ये क्या है, brick masonry, brick masonry wall. ठीक है, B M W brick masonry wall. और ऊपर का पोर्शन क्या है, यहाँ पे कवर लगा होता है, ये स्टील का सेक्शन होता है। ठीक है गाइस, स्टील का सेक्शन होता है, इसको कैलकुलेशन नहीं करना है। एक ये जो आपका ये जो सेक्शन है इसके हिसाब से क्या होता है, ऊपर का टॉप पोर्शन का सेक्शन है कितना स्क्वायर फीट स्क्वायर एरिया में फैला हुआ है, उसके बेसिस पर उसका कवर आता है, वो क्या होता है, स्टील का कवर होता है, वो ऊपर से लगा सकते हो। इसके लिए क्वांटिटी को एस्टिमेट नहीं करना जरूरी नहीं है। एस्टिमेट क्या करना है आपको, यहाँ पे ब्रिक कितना लगा है, यहाँ पे कंक्रीट का कितना वॉल्यूम आया है, यहाँ पे ब्रिक soling कितना लगा है, और यहाँ पे brick masonary को और कितना हुआ है, आपको वही चीज़ कैलकुलेशन करना है। और साथ साथ इंटरनल एक्सटर्नल प्लास्टर किया है कि नहीं, वो चीज़ को आप भी कैलकुलेशन करना है। तो गाइस इसमें क्या क्या कंपोनेंट आ गई आपको, मटेरियल क्या क्या आ गई इसमें, आपका ब्रिक soling आ गई, साथ साथ PCC हो गया, brick masonary वर्क हो गया। ठीक है, तो ये हमारा नॉर्मली क्या है, manhole है। तो दोस्तों आपको पता है manhole होता है क्या है, आप वो मेरे video नहीं देखिए गाइज तो आपको सजेस्ट करता हूँ पहले वो video देख लीजिएगा, manhole क्या है, manhole बनाने का पर्पस क्या है, ठीक है, manhole क्यों बनाते हैं, कितने गैप पे, कितने डिस्टेंस के बाद एक manhole के बाद दूसरा manhole कितने डिस्टेंस पे प्रोवाइड करना चाहिए, किस कंडीशन में किस तरह का manhole प्रोवाइड करना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ समझ गए, वो video आप देख लीजिएगा। ठीक है, आई बटन में है, आप डिस्क्रिप्शन में भी है, वहाँ पे देख लीजिएगा। तो दोस्तों ये जो manhole होता है, देखिए manhole कहाँ पे होता है, जहाँ पे जंक्शन पॉइंट होता है, यहाँ की जहाँ पे दो तीन ह्यूम पाइप होता है, जो हमारा सर्कुलर ह्यूम ह्यूम पाइप होता है, इस तरह का होता है, ये ओपन है, ठीक है, इस तरह का ह्यूम पाइप होता है, ये इस तरह का ह्यूम पाइप होता है, क्या होता है इसमें, क्या होता है, कनेक्ट होता है। जैसे हमारा घर से निकला हुआ कचरा पानी, घर से हो गया, इंडस्ट्री से हो गया, ठीक है, रेसिडेंटल, आप जहाँ जितने सारे कचरा पानी यूज करते हैं, टॉयलेट से हो गया, बाथरूम से यूज हो गया, जितना सारा कचरा पानी आता है वो क्या करता है, एक पॉइंट पे आके क्या होता है, कलेक्ट होता है और उसके थ्रू क्या होता है, वहाँ पे चैम जंक्शन होता है, जंक्शन पॉइंट होता है, Manhole एक जंक्शन पॉइंट है, वहाँ से क्या होता है, सीवेज कचरा पानी क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो इस केस में भी क्या होगा, मान लो आप यहाँ पे तो Manhole बना दिए, ठीक है, तो इस साइड से क्या होगा, आप इस साइड से आपको क्या करना पड़ेगा, ह्यूम पाइप देना पड़ेगा, ठीक है गाइज। यहाँ पे ह्यूम पाइप है, ये भी सेम डायमीटर का, ये भी सेम डायमीटर का है। इस तरह से क्या होगा, इसमें ह्यूम पाइप होगा, इस तरह से क्या होगा, इसमें ह्यूम पाइप होगा, ठीक है। ये तो क्या होगी, दो ह्यूम पाइप होगी। पर कई कई केस में देखते हैं जहाँ पे रोड का जैसे बीच सेक्शन है, मान लो इधर से भी रोड आया है, इधर से भी रोड गया है, इधर से भी रोड गया है, इधर से भी रोड गया है, यहाँ पे आपको क्या करना है, Manhole प्रोवाइड करना है सर्कुलर इस तरह से। तो यहाँ पे क्या होगा, इस रोड का भी क्या होगा, ह्यूम पाइप इसमें कनेक्ट होगा, इस रोड का भी ह्यूम पाइप इसमें कनेक्ट होगा, इस रोड का भी होगा इसमें, इस तरह से इसमें क्या होगा, चार ह्यूम पाइप होगा। पर हम जनरली जो डिज़ाइन कर रहे हैं वो दो ही ह्यूम पाइप है, उसके बेसिस पे हम डिज़ाइन कर रहे हैं, ठीक है, कैलकुलेट डाटा को कैलकुलेशन कर रहे हैं, ठीक है गाइज। आप इस तरह से चार भी कर सकते हो, इसमें कोई बात नहीं। अगर आपका ये इसका डायमीटर फ़र्क है तो आप एरिया निकाल सकते हो इजी से। चलिए, हमारा जो ये जो ह्यूम पाइप है, इस इसमें क्या होता है, ह्यूम पाइप में भी क्या होता है, दो तरह का डायमीटर होता है, एक इंटरनल हो गया, एक एक्सटर्नल हो गया, ठीक है गाइज। तो ये हमारा जो इंटरनल डायमीटर है कितना है, इसको मान लो zero point nine zero metre, external कितना मानोगे आप, one point one zero metre, ठीक है गाइज। तो इस तरह से आप इसको मान सकते हो। इसके थ्रू क्या होगी, सीवेज पानी क्या होगी, यहाँ पे Manhole पे कलेक्ट होगी, यहाँ पे क्या है, इसमें क्या है, वाटर लेवल है, ठीक है, यहाँ पे वाटर लेवल मतलब हो गया सीवेज, दोनों ही पाइप से आ रही है और बीच में ओपन जगह। तो दोस्तों आइए इसका हम पहले brick masonry का एरिया निकालते हैं, ठीक है गाइज। brick masonry हमारा कितना तक ला, कितना तक होगा, इतना तक आप यहाँ पे मेंशन कर लो। इसके बाद क्या है, PCC है और क्या है, ब्रिक soling. तो गाइज आपको प्लान में आपको दिया होगा, हमारा जो Manhole होता है उसका नॉर्मली हाइट कितना लेते हैं, अकॉर्डिंग टू रोड किस कंडीशन में है, वहाँ पर कितना सीवेज फ्लो हो रहा है उसके बेसिस पर हम जो डिज़ाइन अभी कर रहे हैं वो कितना, दो मीटर के, दो मीटर मान के हम इसको क्या करें, डिज़ाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए इसका हम आप कैलकुलेशन करके दिखाते हैं। <clears throat> और साथ ही साथ हमारा जो ब्रिक है, मेसनरी वाल है, वो कितने का है, चौदह इंच, यानी कि चौदह इंच का वाल है, ठीक है, ये चौदह इंच का वाल है। चौदह इंच को आप नॉर्मली किस, किस तरह से लिख सकते हो, zero point three five metre. इसको चौदह इंच को आप कन्वर्ट करोगे मीटर में तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव आपको मीटर आएगा। इस तरह से आप निकाल सकते हो। और साथ ही साथ ह्यूम पाइप का भी सेक्शन है, आप देख सकते हो, इंटरनल एक्सटर्नल दोनों डाया दिया है, क्या एक्सटर्नल इतना है, दोनों है, वो क्या है, सेम डाया का है। ये, ये ह्यूम पाइप और ये ह्यूम पाइप क्या है, H U M E Hume pipe क्या है, जो हमारा फिगर में मैंने यहाँ मेंशन किया उसको क्या है, सेम डाया का है, ठीक है गाइज। तो गाइज पहले चलते हैं हम आपको, चलिए ये जो हमारा manhole है इसका बेस का लंबाई कितना है, देखिए यहाँ पे बेस है, ठीक है। एक्सटर्नल बेस कितना है, देखिए एक्सटर्नल बेस की बात कर रहे हैं, मान लो इसका हम कितना ले लेते हैं गाइज, हमारा जो एक्सटर्नल डायमीटर है, इसका जो एक्सटर्नल डायमीटर है यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है, वन पॉइंट कितना है, वन पॉइंट सिक्स मीटर है। अब हम इसका इंटरनल लेंगे तो कितना होगा, आप ही सोच के बताओ, क्योंकि देखो यहाँ से इतना एरिया को तो आप माइनस करना है, वन पॉइंट सिक्स माइनस कितना करोगे, zero point three five plus zero point three five, जो हमारा वाल का थिकनेस है वो कितना होगा, जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट ये कितना आएगा, नाइन आएगा। इसको करके देख लो आप। चलिए हम कैलकुलेटर मदद से करते हैं, one point six minus zero point seven, zero point nine zero, ठीक है। ये जीरो पॉइंट नाइन जीरो हमारा क्या आ गया, मीटर में आ गई, ठीक है गाइस। तो हमें पता चल गया हमारा जो बेस का इंटरनल डायमीटर कितना है, internal diameter zero point nine zero, external diameter कितना है वन पॉइंट सिक्स, यहाँ पे कितना है एक्सटर्नल कितना है वन पॉइंट सिक्स दिया है। आइए और आप इसका आपको टॉप को बताते हैं, देखिए यहाँ पे जो टॉप है वो कितना है, टॉप का डायमीटर हम मान लेते हैं कितना है पचास, टॉप का डायमीटर को मान लेते हैं कितना जीरो पॉइंट पचास, ठीक है गाइस। जब टॉप का डायमीटर आपको जीरो पॉइंट पचास रहेगा तो दोनों साइड का डायमीटर कितना होगा, इसमें भी ऐड कर दो zero point three five, zero point three five plus zero point three five कितना होगा, सत्तर हो गया, वन पॉइंट टू मीटर हो गया। गाइस समझ रहे हैं ना, टॉप का देखिए गाइस इससे आप बताते हैं जो हमारा बॉटम का, बॉटम का डायमीटर कितना है वन पॉइंट सिक्स मीटर, टॉप का डायमीटर कितना है वो भी एक्सटर्नल डायमीटर, ठीक है, टॉप का एक्सटर्नल डायमीटर कितना हो गया वन पॉइंट टू हो गया, ठीक है। और बॉटम का इंटरनल डायमीटर कितना है जीरो पॉइंट नाइन और टॉप का इंटरनल डायमीटर कितना है जीरो पॉइंट पचास और वाल का थिकनेस कितना है जीरो पॉइंट थ्री फाइव, यानी कि हमारा चौदह इंच का वाल एक दे। तो चलिए दोस्तों हम क्या करेंगे, जो हमारा ये जो सर्कल है, हमारा सर्कुलर manhole है, उसको हम क्या करेंगे, एवरेज एरिया हम निकालेंगे, ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये जो हमारा manhole होता है आपको बता बताते हैं, उसका उसको क्या करना है, आपको एवरेज निकाल लेना है। जैसे हमारा ये बॉटम इंटरनल को पहले ले लें, ठीक है, इंटरनल का एवरेज निकाल के इंटरनल का मीन मिड पॉइंट का निकालना है एरिया, ठीक है गाइज। और तब इसके बाद क्या करना, एक्सटर्नल को लेके मीन पॉइंट का इस, इस पॉइंट का, इसी पॉइंट का क्या करना है, हमें क्या करना है, एरिया निकाल लेना है। इसके मदद से आप इजी से कैलकुलेशन कर सकते हो। तो आपको पता है सर्कुलर केस में क्या फॉर्मूला लगता है, एरिया का फॉर्मूला क्या है, circular case, in case of, in case of circular area का फॉर्मूला क्या है, क्या है, pi by four into D square, ठीक है गाइज। तो चलिए हम पहले क्या करते हैं, फोर इंटरनल डाया, इंटरनल डाया लेते हैं हम। इंटरनल डाया के लिए क्या लेंगे, आपको बोले थे हम इंटरनल कितना है इसमें जीरो पॉइंट पचास है, ठीक है, टॉप को जीरो पॉइंट पचास है और बॉटम का कितना है zero point nine, zero point nine zero, ठीक है। इसको क्या करना है, ऐड करना है और डिवाइड बाय टू करना है। तो इसके ये करने से क्या होगा, आपका मीन, यहाँ का मीन का इंटरनल डायमीटर आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको करते हैं जी, आइए करते हैं जीरो पॉइंट पचास plus zero point nine zero divided by two करना है, ठीक है गाइज। तो कितना होगा जीरो पॉइंट सेवन मीटर। इसका आप क्या हो गई, इंटरनल आ गई। चलिए अब एक्सटर्नल करते हैं। एक्सटर्नल ये हो गया four internal four external dia. अब हमें एक्सटर्नल डाया चाहिए, इंटरनल को डी छोट, इंटरनल को हम छोटा डी से बनाते हैं, एक्सटर्नल को बड़ा डी से बनाएंगे, ठीक है। इसका क्या लेंगे हम, वन पॉइंट सिक्स लेना है, प्लस एक्सटर्नल डाया कितना है आपका one point two divided by two करना है। दोनों लेकर क्या करना है, मीन ले लेना है। देखिए ऊपर का डायमीटर लेना है, ये एक्सटर्नल डायमीटर लेना है, क्योंकि वाल का भी थिकनेस आएगा ना, तो वन पॉइंट टू होगा और नीचे का वन पॉइंट सिक्स होगा। One point six plus one point two divided by two, एक करोगे तो कितना होगा, चलिए करते हैं one point six plus one point two divided by two कितना होगा, one point one point four metre होगा, ठीक है दोस्तों। दोनों हम, हमने क्या किया, हमने एक्सटर्नल इंटरनल दोनों ले लिए। अब चलिए हम आपको क्या करते हैं, यहाँ पे हम वॉल्यूम निकालते हैं। हमें क्या करना है, वॉल्यूम निकालना है। वॉल्यूम के लिए फॉर्मूला क्या होता है, एरिया इंटू हाइट। एरिया का फॉर्मूला क्या है, in the case of circular, हम यहाँ पे लिखे हैं, क्या लिखे हैं, pi by four into D square, ठीक है, pi by four into D square. आपको पता है डी कितना है, देखिए हमारा इस, इस केस में क्या है, इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों का फेनोमेना है, तो डी दोनों डी को हम क्या करेंगे, एक छोटा पहले बड़ा डी को लेंगे, इसके बाद छोटा डी को स्क्वायर करेंगे इंटू। अब देखिए एरिया तो हम आ गए, अब हाइट कितना है, हाइट में मैंने मेंशन किया यहाँ पे टू मीटर। चलिए कैलकुलेशन करते हैं, वैल्यू पुट करिए, डी बड़ा डी कितना है वन पॉइंट फोर का स्क्वायर माइनस छोटा डी कितना है जीरो पॉइंट सेवन का स्क्वायर इंटू टू करोगे कितना होगा, चलिए करते हैं कैलकुलेटर की मदद से। Shift pi by four, shift pi by four into कितना है देखिए वन पॉइंट फोर का स्क्वायर माइनस जीरो पॉइंट सेवन का स्क्वायर, इसको करते हैं इंटू टू करते हैं। देखिए हमारा जो वॉल्यूम आया कितना आया, two point three zero nine metre cube, ठीक है गाइज। हमारा जो ये brick masonry जो वर्क हुआ है गाइज वो कितना हुआ है, देखिए इस, इस एरिया में, इस जोन में, इस जोन में brick masonary work हुआ है, वो कितना वॉल्यूम में हुआ है, two point zero, two point three zero nine metre cube में brick masonary वर्क हुआ है, हुआ है, ठीक है। पर आपको पता है हमारा जो क्या है ह्यूम पाइप ही इसमें कनेक्ट है। दोस्तों हमें, हम तो आपको क्या बताए थे, यहाँ तक मैंने brick masonary का वर्क निकाले हैं, क्वांटिटी निकाले, पर इसमें होम पाइप को आपको माइनस करना पड़ेगा ना, दो होम पाइप है और इन द केस इसमें जंक्शन है जहाँ पे तीन होम पाइप आके क्या है, ह्यूम पाइप आके क्या हुआ है, इस manhole में क्या है इंटरकनेक्ट हुआ है। तो आपको तीनों होम पाइप का जो जितना आपका डायमीटर है और दीवार का थिकनेस है उसको घटाना है। तो उस केस में जब चार होम पाइप है तो चार के एरिया के साथ घटाना है, पर इसमें हमारा केस में क्या है दो ही है, तो दो को एरिया का हम क्या करेंगे, इस एरिया से आप क्या करेंगे घटाने वाले हैं। तो उसके लिए क्या फार्मूला करना यूज़ करना है, तो वही चीज़ को यूज़ करना है। यहाँ पे देखिए ये तो हमारा वॉल्यूम आ गई, ठीक है। अब टोटल वॉल्यूम निकालने के लिए हम क्या करेंगे, deduction, D E D, deduction, deduction of Hume pipe, Hume, Hume pipe, Hume pipe का जो हमारा जितना सारा, आ, उसमें लगने वाला ब्रिक उसको क्या करेंगे हम डिडक्ट करेंगे, घटाएंगे, क्योंकि उस एरिया में तो ब्रिक नहीं लगेगा यहाँ पे, क्योंकि होम ह्यूम पाइप इसके साथ कनेक्ट है, इस वाल में ह्यूम पाइप कनेक्ट है, तो उस वहाँ पे नंबर ऑफ ब्रिक क्या होगा घट जाएगा, ये यहाँ पे भी नंबर ऑफ ब्रिक घट जाएगा। तो इसको निकालने में बहुत समस्या होता है गाइस, इससे कैसे निकालेंगे, देखिए बहुत ईजी है, इसमें भी कोई दिमाग घुमाने की बात नहीं है। देखिए हमारा कितना है वो आपको समझ लेना, हमारा इसमें नंबर ऑफ ह्यूम पाइप कितना है टू है, तो टू से मल्टीप्लाई करना है। अगर, अगर यहाँ पे तीन रहता है तो तीन से मल्टीप्लाई करना, अगर ह्यूम पाइप इसमें चार रहता है तो चार से करना है, ठीक है, ऐसे समझ लेना। हमारे केस में क्या है दो ही ह्यूम पाइप तो दो ही लेना है। हाँ, और समझिए देखिए गाइज आपको पता है ह्यूम पाइप कितने एरिया में है। देखिए ये हमारा मान लो ये वाल है, यहाँ पे क्या है इस तरह से सर्कुलर ह्यूम पाइप इसमें कनेक्ट है, यहाँ तक सेक्शन है, और फर्दर यहाँ पे brick masonary का वर्क हुआ है। ये सब कितना है brick masonary का वाल है, और मान लो ये हमारा फिर से यहाँ पे है। तो गाइज आप बताइए ये यहाँ पे क्या है ह्यूम पाइप है, फिर यहाँ से फर्दर brick masonary का वर्क हुआ है, यहाँ पे बेस है। चलिए तो गाइज आपको पता है ये जो सर्कुलर एरिया है वहाँ पे तो सर्कुलर एरिया में यहाँ पे क्या है ब्रिक को घटाना होगा, और साथ ही साथ ये जो देखिए वाल का जो थिकनेस है उसको घटाएंगे, तो वाल को थिकनेसेस और साथ ही साथ जो हमारा ये सर्कुलर ये ह्यूम पाइप इसका डाया को घटा देंगे, तो हम आप इजी से इसको क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं। चलिए वही चीज़ को करने वाले हैं। देखिए और हम जो हमारा जो ह्यूम पाइप है उसका कभी भी एक्सटर्नल डायमीटर लेना है, ना कि इंटरनल। एक्सटर्नल डायमीटर कितना है वन पॉइंट वन जीरो, तो वही लेना है। तो चलिए इसका फॉर्मूला क्या है pi by four into D, D कितना लेना है ऑलवेज एक्सटर्नल, इंटरनल डायमीटर नहीं लेना है, करोगे तो मिस्टेक हो जाएगा, क्योंकि हमारा जो ह्यूम पाइप है इसका ओवरऑल सेक्शन ये है। देखिए जब सीवेज फ्लो होगा तो जीरो पॉइंट नाइन जीरो के साथ होगा, पर हमारा जो क्वांटिटी को calculation करोगे brick masonary को निकालोगे तो एक्सटर्नल डायमीटर निकालना पड़ेगा, वो चीज़ को आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। कितना है one point one zero, pi by four into D square कितना है one point one zero into thicknesses कितना है थ्री फाइव आ गया गाइज, समझ गए। देखिए इसमें क्या किया मैंने, two home pipe, two number of home pipe pi by four. यहाँ पे हम जो होम पाइप है कितने सर्कुलर एरिया में फैला हुआ है उसका formula pi by four into D square. D मतलब एक्सटर्नल क्या है वन पॉइंट वन जीरो का स्क्वायर इंटू जो हमारा होम पाइप कितने एरिया में पेनिट्रेट हुआ है, तो जो वाल का थिकनेसेस है, जो brick masonary का वाल का थिकनेसेस उसी एरिया में पेनिट्रेट होम पाइप हुआ है, तो इसीलिए जीरो पॉइंट थ्री फाइव के साथ मल्टीप्लाई कर दिए और ये two number of home pipe के लिए हो गया। तो चलिए इसको calculation करके आपको हम डाटा निकाल लेते हैं। Two into shift pi by four into one point one zero का स्क्वायर इंटू कितना है जीरो पॉइंट थ्री फाइव, कितना हो गया zero point six six five metre cube. अब गाइस क्या करना है हमें, total volume for brick masonry, masonry N A R Y. तो गाइस टोटल brick masonary के लिए कितना वॉल्यूम आएगा, ये पहला का जो वॉल्यूम है point three zero minus zero point six six five कर देना है, point three zero nine, one point six four three metre cube. ये हमारा क्या हो गया, brick masonary का वॉल्यूम आ गया। ठीक है गाइज, और आपको पता है हमारा जो brick masonary, यहाँ पे जो brick masonary हुआ है वो कितना क्यूबिक मीटर में हुआ है, one point six four three cubic metre में brick masonary का वर्क हुआ है। और इसमें क्या किया है हमने, इसको क्या किया है, ह्यूम पाइप को एरिया को और वाल का थिकनेस को डिडक्ट करके इतना आया है। ठीक है, इसी तरह से निकालना है, इसी तरह से आपको निकालना है। तो हम brick masonary का निकाल लें, ये इतना वॉल्यूम आ गई। और साथ ही साथ अब आइए हम PCC को निकालते हैं, plain cement concrete quantity for PCC। ठीक है, प्लेन सीमेंट concrete. गाइस आपको बताए थे जो हमारा PCC करता है, जहाँ पे जो सेक्शन होता है, जिस जो हमारा ये जो सर्कुलर है, ठीक है, ये सर्कुलर manhole है, तो ये सारे एरिया में क्या करता है, कंक्रीटिंग करता है गाइज। ठीक है, कंक्रीटिंग करता है। इसका जो कंक्रीटिंग जब आप करोगे तो ये क्या करोगे, इसका जो ओवरऑल बेस सरफेस पे करोगे ना, कभी कभार देखते हैं इस एरिया पे नहीं करते, थोड़ा में करते और हमें छोड़ देते हैं, इस तरह से नहीं करना है। आपको क्या करना है, होल एरिया में कंक्रीटिंग करता है तो उसमें उसमें concrete का थिकनेसेस होता है, जो हमारा लेआउट होता है उसमें थिकनेसेस होता है, आठ एट सी एम का करना है, टेन सी एम करना है, पाँच सी एम करना है। पर हम इसको क्या एज्यूम करेंगे, एट सी एम, जो हमारा PCC वर्क हुआ है वो एट सी एम थिकनेसेस का हुआ है। तो चलिए इसको भी calculation कर देते हैं। चलिए वॉल्यूम निकालने, वॉल्यूम के लिए क्या क्या फार्मूला लगेगा इसमें, इसमें वही लगा क्योंकि हमारा जो ये क्या है manhole सर्कुलर है, तो सर्कुलर के लिए क्या लगेगा formula, pi by four into D square. D मतलब कितना होगा, देखिए हमारा जो बेस है वो कितना है वन पॉइंट सिक्स है, तो वन पॉइंट सिक्स का स्क्वायर इंटू ये हमारा क्या हो गया, एरिया हो गया। और इस ये हाइट कितना है, देखिए एट सी एम है, तो इसको मीटर में लगना है, तो कैसे होगा, जीरो पॉइंट जीरो आठ, zero point one six zero metre cube में हमारा क्या होगा, इतने क्वांटिटी में PCC plain cement concrete, इसमें PCC लगेगा। PCC का क्वांटिटी कितना हो गया, प्लेन सीमेंट कंक्रीट, यहाँ पे जो कंक्रीटिंग क्या है इसका क्वांटिटी कितना हो गया, zero point one six zero. अब इसी साथ हम क्या करेंगे, ब्रिक सोलिंग का क्वांटिटी निकालेंगे। Brick soling guys, brick soling का भी ऐसा ही है, ऐसा ही कॉन्सेप्ट है। देखिए गाइस, ब्रिक जो सोलिंग होता है इसमें आपको कॉम्प्लेक्स कब आएगा, वैसे आपको पता है जो हमारा नॉर्मली ब्रिक का इस तरह से सोलिंग में क्या करता है, आधा आधी आधा ब्रिक को लगाते हैं, कभी कभार देखते हैं एक प्रॉपर फुट ब्रिक का फोर्क लगाते हैं, कहीं कभी देखते हैं फुल ब्रिक लगा देते हैं। तो गाइज हम मान लो एज्यूम करो हम फुल ब्रिक इसमें लगा रहे हैं, तो उसका फुल ब्रिक का कितना होता है लेंथ, ट्वेंटी सी एम होता है, और कितना होता है ये अलेवन सी एम। और आप देखते हैं गाइज जब भी जहाँ पे ब्रिक सोलिंग होता है, जहाँ पे ब्रिक सोलिंग होता है वहाँ पे देखते हैं थोड़ा थोड़ा गैप होता है ताकि उसमें मोटार अच्छे से कंक्रीटिंग अच्छे से घुस जाए और साथ ही साथ एक के साथ बॉन्ड बना ले। तो उसमें हम इन द केस इसमें हम क्या करेंगे, एक सेम ऐड कर देते हैं, गैप होता है जहाँ पे ब्रिक सोलिंग होता है देखते होंगे वहाँ पे गैप होता है, तो उस गैप को मेंटेन कर ले हम क्या करेंगे, एक सेम इसमें दोनों डायमेंशन ऐड कर देंगे। तो जीरो पॉइंट ये सी एम में है, ऐड करके क्या हो गया, मीटर में आ गई, ये क्या है जीरो पॉइंट बारह, ये भी मीटर में आ गया। ठीक है, तो हमारा ब्रिक का इसमें देखिए जब आप सोलिंग करते हैं, सोलिंग एक लेयर में होता है, इसीलिए उसका हम वॉल्यूम नहीं लेंगे, हम सिर्फ उसका एरिया लेंगे, ब्रिक का हम एरिया लेंगे, ब्रिक का थिकनेसेस को हमें लेना नहीं है, ब्रिक का लंबा और चौड़ाई लेना है। तो चलिए एरिया निकालते हैं ब्रिक का, कितना area, zero point two four into zero point बारह। चलिए zero point two four into zero point बारह, जीरो पॉइंट कितना हो गया, जीरो टू एट एट, इतना ये क्या हो गया मीटर स्क्वायर में हमारा एक ब्रिक का वॉल्यूम हो गया सोलिंग के लिए। और हमारा अब आइए, अब इतना ये, ये, ये ब्रिक का जो हमारा एरिया है वो एक, एक ब्रिक का एरिया ले लिए। और चलिए हम हमारा Manhole में कितना ब्रिक लगा है, यहाँ पे ब्रिक सोलिंग लिखे हूँ मैं, इसमें कितना नंबर ब्रिक लगा है तो उसको भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। चलिए देखिए इसमें क्या करना है आपको, हमारा पहले हम क्या करेंगे, इसका एरिया निकाल लेंगे सर्कुलर का pi by four into D square, फिर वही करना है। देखिए pi by four into D कितना है, वन पॉइंट सिक्स का स्क्वायर करेंगे, कितना होगा, पॉइंट सिक्स का स्क्वायर करेंगे कितना होगा, two point two point zero one zero six. ठीक है गाइस, ये इतना हमारा एरिया आ गया। और एक ब्रिक का वॉल्यूम कितना है, zero point zero two eight eight. अब हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ ब्रिक निकालने के लिए क्या करेंगे, जितना एरिया आया है ए कितना है two point zero one zero six divided by zero point zero two eight eight करो, कितना होगा इकहत्तर पॉइंट अस्सी, यानी कि बहत्तर नंबर ऑफ brick brick. तो गाइज गाइज फाइनली आपको पता चल गया दोस्तों, हमारा कोई भी मैन सर्कुलर manhole होता है उसका आप एरिया इसी तरह से निकाल सकते हो। दोस्तों देखिए यहाँ पे जो ब्रिक का जो गाइज यहाँ पे जो ब्रिक का जो वॉल्यूम आया है, एक वाल ही के रूप में मान लो, एक वाल का जो वॉल्यूम आया है वो कितना है 1.643। दोस्तों इतना वॉल्यूम आया है तो इसमें कितना नंबर ऑफ ब्रिक लगेगा, कितना सीमेंट सैंड क्या लगेगा, दोस्तों वो वीडियो भी हम ऑलरेडी बना चुके हैं। दोस्तों कोई भी वाल हो गया, कोई भी मेसनरी वाल हो गया, उसमें कितना नंबर ऑफ ब्रिक लगता है, उससे कैसे कैलकुलेशन करेंगे दोस्तों वो आई बटन में आप क्लिक करके वीडियो देख सकते हो और साथ ही साथ और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हो। और साथ ही क्वांटिटी फॉर PCC, जो हमारा PCC का जो वॉल्यूम आया है zero point one six zero, इसमें कितना नंबर, इसमें कितना सीमेंट लगेगा, कितना सैंड, कितना coarse aggregate और कितना वाटर लगेगा, ठीक है, इस वॉल्यूम के आधार पे आप निकाल सकते हो। दोस्तों आप वो वीडियो भी आई बटन में क्लिक करके आप देख सकते हो और साथ साथ मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक कर दूँ, डाल दूंगा, ठीक है दोस्तों। और साथ साथ brick soling में भी आप देख सकते हो दोस्तों, brick soling में हमारा कितना seventy two number of brick लगा है। तो दोस्तों इसी तरह से आप किसी भी तो दोस्तों इसी तरह से आप किसी भी manhole का डिज़ाइन कर सकते हो और साथ ही साथ आपको कोई भी समस्या है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। आई होप आपको वीडियो देखकर समझ में आ गया दोस्तों।